Welcome to all of you on weplusyou academy. My name is Ashish Garg. So today we will be going to discuss UPRVUNL recruitment paper जो आपका 17 जुलाई को हुआ है civil engineering का और civil engineering ब्रांच। ये पेपर का लेवल जो था ये मॉडरेट टू हार्ड लेवल आप बोल सकते हो या फिर मॉडरेट लेवल का ये एग्ज़ाम था। इस वीडियो में हम बेसिकली डिस्कस करेंगे वो क्वेश्चंस जिसमें आंसर्स आपको रॉन्ग गिवन है आंसर की के अंदर। So you can challenge those question. So overall ये पेपर लेवल मॉडरेट लेवल रहा है जैसे मैंने बताया। इसका जो कट ऑफ है वो आप अराउंड 130 टू 140 मार्क्स इजीली रहेगा आपका जनरल, जनरल कैटेगरी के लिए 130 टू 140 मार्क्स। आप इसकी फर्दर डिटेल्स मेरे दूसरी वीडियो पे देख सकते हैं जो आपको I section के ऊपर मिल जाएगा। नाउ, uh, यदि आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करनी है, you can download this PDF from the Telegram, my Telegram channel weplusyou academy. My Telegram channel that is weplusyou academy. आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने ये पूरा पेपर सोल्व किया है, तो कुछ क्वेश्चंस हैं इसके अंदर जो डाउटफुल्स हैं और even those question which I have solve, ये पूरी प्रॉपर पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, सोल्ड पीडीएफ, जिसमें आपको सॉल्यूशन गिवन है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन जिसके अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हैं। Starting with our first question, हमारे पहला ही क्वेश्चन इसके अंदर गलत गिवन है या फिर इसका आंसर किलोमीटर स्क्वायर भी हो सकता है। विद रेफरेंस मैं आपको बताना चाहूँगा ये। इसमें बोला गया है the rational formula to find out storm run off uses area in the unit of. Area किस यूनिट में यूज करते हैं रैशनल फॉर्मूला के अंदर। तो यदि हमें रैशनल फॉर्मूला यदि देखें, it is the C I A. तो एरिया जो यूज हो, होता है इसके अंदर किलोमीटर स्क्वायर में होता है, it is in the kilometre square. यदि आपको रेफरेंस देखना है तो ये रेफरेंस भी है हमारे पास, दिस इज द रेफरेंस। ये आपका रैशनल मेथड बताया हुआ है, इसका फॉर्मूला क्या है, सी आई ए। ये आपको सुब्रमण्यम बुक है, वहाँ पर आपको इजीली मिल जाएगा। और ए जो है आपको यदि आप यहाँ पर देखोगे, ए यदि यहाँ पर देखोगे इसमें लिखा हुआ है drainage area in kilometre square. जो ए की आपको यूनिट है वो किलोमीटर स्क्वायर में है। इवन ये भी बोला जाता है कि 50 किलोमीटर स्क्वायर से ज़्यादा के लिए हमारा ये फॉर्मूला, हमारा रैशनल फॉर्मूला वैलिड नहीं है। Greater than 50 kilometre square this rational formula is not valid. So इस answer should be in kilometre square. तो आप ये पहला क्वेश्चन जो है, इस क्वेश्चन को आप चैलेंज कर सकते हो। This question can be challenge easily with reference, मैंने आपको बता दिया है ये। Moving to the next question जिसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं। अल्दो मैंने सारे क्वेश्चन सोल्व कर रखे हैं इस पीडीएफ के अंदर, और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी मेरे यूट्यूब टेलीग्राम चैनल के ऊपर। मैं सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लेंथी बनेगी उससे, और उससे आपको भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इजी क्वेश्चन हर कोई कर लेता है। क्वेश्चन जिसमें प्रॉब्लम्स हैं हम वही क्वेश्चंस को ही यहाँ पर डिस्कस करेंगे। So moving to the next question, these all question can be easily solve by you. Although मैंने इनका आपको सोल्व करके भी दिया हुआ है, आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। सो, इसमें इस क्वेश्चन के अंदर, नाइन्थ क्वेश्चन के अंदर आपको बोला गया है in the extended aeration system the detention time, detention time की रेंज पूछी गई है आपसे कितनी होती है। तो यूजुअली जो डिटेंशन टाइम की रेंज है किसी भी बुक में आप यदि देखोगे सीवेज ट्रीटमेंट की में, तो 12 टू 24 आवर्स होती है। तो इसके वैलिड ऑप्शन दो हो सकते हैं, 18 to 24 hour, 12 to 18 hour. But actual correct answer क्या है, 18 to 24 hours. But if someone has given 12 to 18 hour also, then the person can also challenge it by, uh, using this, uh, आप इसका रेफरेंस देके आप चैलेंज कर सकते हो। ये आप कोई भी स्टैंडर्ड बुक से आप उठा सकते हो, उसमें 12 टू 24 आवर गिवन है। I think ये आपको समझ में आया होगा। Moving to the next question, that is question number 13 in this PDF. In 13 number question आपको डायग्राम ही नहीं गिवन है। आपको क्या है, डायग्राम ही नहीं गिवन है इसके अंदर। इसमें पूछा गया था आपसे फ्लेक्सिबिलिटी मैट्रिक्स आपको डेवलप करना था, तो डायग्राम ही मिसिंग है, तो ये क्वेश्चन ही रॉन्ग है आपका। तो ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन जिसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो ये तो आप, ये क्वेश्चन तो रिमूव हो ही जाएगा, तो don't worry about this question. Let's move to the next question, question number 19। Question number 19 में बहुत लोगों को डाउट है ये सोल्व कैसे करना है। I have solve this question here, ताकि आपका ज़्यादा टाइम भी कंज्यूम ना हो। मैं आपको बता देता हूँ ब्रीफली क्या किया है। तो हमारा जो इवेपोरेशन लॉस है, पोटेंशियल इवेपोरेशन लॉस, इसका फॉर्मूला रहता है 2.54 K summation P, let me write it here. Evaporation loss is given as 2.54 K summation P H T F by 100, P H T F by 100। इसमें ये जो इवेपोरेशन लॉस आएगा आपका, या पोटेंशियल इवेपोरेशन ट्रांसपीरेशन बोलेंगे इसको, इवेपोरेशन लॉस नहीं, this is the potential evapotranspiration.
PET, this is the PET, this will come out in centimetre, ये सेंटीमीटर में आता है आपका। आप सोल्व करोगे, आपको के की वैल्यू गिवन है, पीएच गिवन है और टेम्परेचर गिवन है इन डिग्री सेल्सियस। आप पहले उसको कन्वर्ट कर लेंगे डिग्री फ़ारेनहाइट में या फिर फ़ारेनहाइट में, पुट करेंगे वैल्यू यहाँ पर, आपको मिलेगा 20.726 सेंटीमीटर। तो उसके बाद आप इसको, क्योंकि आपको अब गिवन है नवंबर का मंथ, तो आप 30 डेज से डिवाइड करके आप इसका निकाल सकते हैं 6.9 एम एम पर डे आपका इसका आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन में गिवन ही नहीं है। तो ये भी क्वेश्चन आपका क्या है, रॉन्ग है। तो आप ये क्वेश्चन भी चैलेंज कर सकते हैं या फिर ये क्वेश्चन रिमूव ही हो जाएगा आपका। Moving to the next question, moving to the next question, we have question number 22 in this PDF. In 22 number question, in 22 number question, you have written that the, if the whole circle bearing of line PQ is 185 degree, आपको बोला गया है होल सर्कल बियरिंग गिवन है लाइन PQ के लिए 185 डिग्री, ये आप देख सकते हैं, and that of line QR is two thirty five forty, 235 degree 46 second and 40 minute. Then the included angle, यदि आप इंक्लूडेड एंगल का फॉर्मूला जानते हैं, it is the fore bearing of next line minus back bearing of previous line. इसको सोल्व करने पे आपको मिलेगा two thirty degree, um, 230 degree 12 minute and 20 second. But ये जो एंगल बनेगा ये आउटसाइड एंगल बनेगा आपका, ये वाला एंगल बनेगा, इसमें ये कोई भी ऑप्शन मैच नहीं कर रहा, जबकि इसमें पूछा भी इंक्लूडेड एंगल ही है, लेकिन इन्होंने जो आंसर दिया है वो दिया है 360 डिग्री माइनस दिस, 360 डिग्री माइनस दिस। तो आप ऐसे चैलेंज कर सकते हैं कि कंसेप्ट वाइज तो ये गलत है, क्योंकि इसका इंक्लूडेड एंगल आउटसाइड एंगल बनेगा, नॉट द इंटीरियर एंगल। या फिर यहाँ पर लिखा होता है इंटीरियर एंगल बताइए, तो आप ये आंसर रिपोर्ट कर सकते थे। बट एनीवे आप इसको वैसे भी सो-, सोल्व कर सकते हैं, यदि क्यों, क्योंकि पेपर में आपको आंसर ही नहीं गिवन है, तो आप एज्यूम कर सकते हैं कि ये शायद अंदर वाला ही पूछ रहा होगा। आप चैलेंज भी कर सकते हैं, बाकी, आ, जिसने ये रिपोर्ट किया है उसका आंसर सही भी है। Moving to the next question, we have question number 31 now, जिसमें कुछ प्रॉब्लम है। In question number 13 again that similar formula, same formula is used. इसमें भी आपसे सेम फॉर्मूला यूज किया गया। ये ब्लैनिक रेडल इक्वेशन है वैसे, this is called as Blaney Criddle equation. Blaney Criddle equation आप इसको यूज करेंगे to calculate the potential evapotranspiration. आप अगेन यूज करेंगे तो आपका यहाँ पे आएगा सेंटीमीटर के अंदर आंसर, आप एम एम में कन्वर्ट कर लीजिए। Then you have given a, um, you have given a month of 31 days, divide करेंगे 31 से इसको, आपको मिलेगा 10.96 एम एम, जो अगेन आपके आंसर्स में नहीं है, तो आप इसको भी चैलेंज कर सकते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपका गलत है, या फिर ये क्वेश्चन भी आप, अ, रिमूव करवा सकते हैं। Moving to the next question, मैंने ये सब क्वेश्चंस को सोल्व किया है, आप डायरेक्टली ये डाउनलोड कर सकते हैं solve PDF from my Telegram channel. लेकिन अभी जो रॉन्ग क्वेश्चन है हम वो यूजुअली वही देख रहे हैं। Further now we have the 78 number question. Now in the 78 number question आपको बोला गया है a cube of side A. ये डायग्राम देख लीजिए, क्यूब ऑफ साइड ए आपको गिवन है। This is cube of side A is subjected to a load Q. This is subjected to a load Q in the XYZ direction. The amount of volumetric strain produced in the cube is. Simply आपसे वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन की वैल्यू पूछी गई है, तो आप डायरेक्टली सोल्व कर सकते हैं इसको। आपको पता है जो बल्क मॉड्यूलस है आपका वो होता है delta P divide by delta V by V. Then यहाँ से आप डेल्टा वी बाई वी निकाल लीजिए, वो आ जाएगा आपका डेल्टा पी बाई के। ऑल्सो आपको पता है के equals to E by three into one minus two mu रहता है, तो आप इसकी वैल्यू इंसर्ट करेंगे यहाँ पर तो आपको डेल्टा वी बाई वी की वैल्यू मिल जाएगी जो आपसे पूछी गई है। तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन आपसे पूछा भी गया था। तो देखोगे आपका जो डिनोमिनेटर में है वो ई आएगा यहाँ पर, not E, not A square. तो यहाँ पर ये मिस्टेक है आंसर में, यहाँ पर ई आना चाहिए था। बाकी ये क्वेश्चन ठीक है, तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा इसमें क्या मिस्टेक है। Moving to the next question, these other question can be easily solved by you guys. Now we have 127 number question और 103 question before that. In 103 question ये सबको देख, ये क्वेश्चन इजीली विजिबल है, इसमें आंसर गलत गिवन है। किसी भी मेथड से आप इसका इंडिटर्मिनेशन निकाल लेंगे तो भी आपको 12 ही आंसर मिलेगा। ये दो पॉइंट हिंज पॉइंट हैं, यदि इस फॉर्मूले से आप निकालते हो तो भी 12 आएगा, और वैसे भी यदि कट लगा के आप यूज़ करते हो नंबर ऑफ कट से तो भी आपका आंसर क्या आएगा, 12 आएगा। तो इसका कोई भी ऑप्शन वैलिड ही नहीं है, सारे ऑप्शन गलत हैं। तो ये भी एक डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है और ये भी एक रिमूव आप करवा सकते हो इस क्वेश्चन को। Moving to the next question, question number 127. In the 127 number question, आपसे बोला गया है, आपको गिवन है u की वैल्यू, v की वैल्यू एंड w की वैल्यू। आपको बताना है local acceleration at X Y Z direction at point this. तो आपको पता है ए एक्स आप ऐसे निकाल सकते हो, देन अगेन ए वाई भी आप सिमिलर मेथड से निकाल सकते हो और ए जेड भी। फर्दर जब आप सोल्व करोगे इसको तो आपका ये आएगा रूट नाइन्टी एट। आप इसकी कैलकुलेशन देख सकते हैं, ये इजीली सोल्व हो जाएगा आपसे। ये अराउंड 10 के करीब आएगा, जो कि ऑप्शंस में अगेन नहीं है, तो आप इसको भी रिमूव करवा सकते हो। This question also can be removed easily. So I think, uh, these are the some of the questions that, that they have some problem or which, which doesn't have any solution, right solution in the given option. Otherwise, I have solved other question, uh, as well. You can see the solution of this question by downloading the PDF from my Telegram channel as well. I am here discussing only the technical question only. We are not discussing the general question part because that can be solved by you guys easily. So I think this video will help you to challenge those questions which have some certain problems. Thank, thanks for watching this video. Have a nice day.